Hi guys welcome back to my channel. तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप Rice water की हेल्प से लंबे और घने बाल कैसे पा सकते हो। फ्रेंड्स, Rice water पतले बालों को मोटा बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप Rice water घर पे किस तरीके से बनाएं, किस तरीके से आप अपने बालों पे इसे लगा सकते हैं जिससे आपको इसके डबल बेनिफिट मिले, आपके जो पतले बाल है इसे काफ़ी ज़्यादा थिक एंड लॉन्ग बने। तो फ्रेंड्स, वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैंने एक बाउल में राइस लिए हैं। आप अपने नीड के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी ले सकते हो। फ्रेंड्स, Rice water में काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो आपके पतले बालों को मोटा बनाने में हेल्प करती हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग, हीलिंग और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो फ्रेंड्स आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग Rice water राइस ले सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने कितने राइस लिए हैं। तो एक बड़े से बाउल में फ्रेंड्स मैं राइस को ट्रांसफ़र कर लूँगी। आप देख सकते हो, अगर फ्रेंड्स आपकी न्यू हेयर ग्रोथ नहीं होती है, आपकी हेयर ग्रोथ रुक गई है, तो फ्रेंड्स आप Rice water ज़रूर ट्राई करके देखिए। फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मेथड है। फ्रेंड्स, मैंने खुद इसको यूज़ किया, मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ये बाउल में राइस लिए हैं, उसमें मैं एक ग्लास पानी डाल दूंगी। उससे फ्रेंड्स हाथों से अच्छे से क्लीन कर लूँगी। जो भी इम्प्योरिटीज़ होगी राइस में वो अच्छे से निकल जाएगी। आप देख सकते हो हाथों की हेल्प से फ्रेंड्स आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो भी राइस में फ्रेंड्स इम्प्योरिटीज़ होगी वो सारी निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स आप पहले अच्छे से इसको साफ़ कर लें। आप देख सकते हो मैं अपने फिंगर की हेल्प से अच्छे से इसको क्लीन कर रही हूँ। आपको एक गिलास पानी का लेना है। फिर फ्रेंड्स जो इसका पानी है वो मैं निकाल लूँगी। फिर फ्रेंड जो राइस बच गए हैं इसमें मैं फिर एक गिलास पानी डालूँगी। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, आप इस Rice water को 10 से 12 घंटे रखें। 10 से 12 घंटे के फ्रेंड्स ज़्यादा इसको आप ना रखें, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप इसे ज़्यादा टाइम रखेंगे तो जो आपका Rice water है वो ख़राब हो सकता है। तो अब मैं इसे 10 से 12 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। जो भी फ्रेंड्स राइस में उसके बेनिफिट्स हो गए वो सारे पानी में आ जाएंगे। आप भी इसे 10 से 12 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स आप चाहे तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। 10 से 12 घंटे के बाद फ्रेंड्स आप इसे किसी भी स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैंने कितना पानी लिया है और कितने चावल लिए हैं। आप अपने नीड के अकॉर्डिंग पानी और चावल ले सकते हो। अगर फ्रेंड्स आपकी न्यू हेयर ग्रोथ नहीं होती है तो आप Rice water अपने बालों पे ज़रूर लगा के देखिए। तो आप देख सकते हो 10 से 12 घंटे हो चुके हैं, पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब मैं इसे एक स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। जो भी जो भी राइस में फ्रेंड्स अच्छे उसके बेनिफिट्स थे वो सारे पानी में आ चुकी हैं। मैंने एक खाली स्प्रे बॉटल ली है, उसे अच्छे से क्लीन कर लिया। अब मैं इसे इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। फ्रेंड्स अगर आप अच्छे से अपने बालों पर Rice water लगाना चाहते हो तो आप स्प्रे बॉटल में पहले ट्रांसफ़र कर लें।
तो जब भी फ्रेंड्स आप Rice water अपने बालों पे लगाना चाहते हो तो फ्रेंड्स आप इसे स्प्रे बॉटल में पहले ट्रांसफ़र कर लीजिए। छोटी सी स्प्रे बॉटल मैंने ली है। तो फ्रेंड्स फिर आप अपने स्कैल्प पे इसे लगाएँगे तो काफ़ी ज़रा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, इसका डबल बेनिफिट आपको मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स हाथों से इतना ज़रा अच्छे से Rice water बालों पे नहीं लग पाता है तो आप इसे पहले स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फिर फ्रेंड्स अगर आप इसे अपनी स्कैल्प पे लगाएँगे, रूट्स पे लगाएँगे, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, डबल बेनिफिट आपको मिलेगा। तो आप देख सकते हैं स्प्रे बॉटल काफ़ी ज़रा अच्छे से आपके बालों पे Rice water लगा देगी। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ज़रा अच्छी ट्रिक है। तो जब भी आपने अपने बालों पे Rice water लगाना है तो आप इसे स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फिर फ्रेंड्स आप अपने बालों पे इसे लगाएँ। फ्रेंड्स आप चाहे तो इसे थोड़ा, थोड़ी देर फ्रिज में लगा के रखेंगे तो जो Rice water होगा वो फॉर्मेट हो जाएगा, जो भी अच्छे इसके गुण हो गए वो सारे पानी में आ जाएँगे। तो अगर आप ठंडा ठंडा Rice water भी अपने बालों पे लगाना चाहते हो तो फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। फ्रेंड्स जब भी आप Rice water आपको अपने बालों पर लगाना है, आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। आप हेयर वॉश करके ही फ्रेंड्स Rice water अपने बालों पर लगाएँ। आप देख सकते हो मैंने फ्रेंड्स पहले हेयर वॉश कर लिया था, मेरे बालों में बिल्कुल भी ऑयल नहीं है, मेरे बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। आप देख सकते हो मैं स्प्रे बॉटल की हेल्प से काफ़ी अच्छे से पहले मैं आगे की तरफ से फ्रेंड्स लगा रही हूँ Rice water. आप देख सकते हो फ्रेंड्स स्प्रे बॉटल की हेल्प से काफ़ी ज़रा अच्छे से मेरे स्कैल्प पे Rice water लग रहा है। तो फ्रेंड्स जब भी आप Rice water लगाते हो स्प्रे बॉटल में आप ट्रांसफ़र कीजिए, फिर फ्रेंड्स आप अपनी स्कैल्प पे लगाएंगे तो काफ़ी ज़रा अच्छे से आपकी स्कैल्प पे लगेगा, ऑब्जर्व हो जाएगा, आपको इसका डबल बेनिफिट मिलेगा। आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैं पहले आगे की तरफ अच्छे से Rice water लगा रही हूँ। आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, ऑयल आपके बालों पे नहीं लगा होना चाहिए। फ्रेंड्स अगर आप गंदे बालों पे कोई भी रेमेडी ट्राई करते हो, ऑयल ट्राई करते हो तो आपको इसका रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको रेकमेंड करूँगी जब भी आप कोई रेमेडी ट्राई करते हो, ऑयल ट्राई करते हो, आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, आपके बालों में कोई ऑयलिंग नहीं होनी चाहिए। फ्रेंड्स इससे फ्रेंड्स आपको अच्छे से उसका बेनिफिट मिलेगा। आप देख सकते हो मैंने आगे की तरफ Rice water लगा लिया, अब मैं पीछे की तरफ Rice water लगाऊंगी। थोड़े थोड़े सेक्शन ले रही हूँ फ्रेंड्स मैं। आप देख सकते हो मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स अगर आपके बालों में कोई शाइनिंग नहीं है, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा डल है, डैमेज है, आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम है, आपकी न्यू हेयर ग्रोथ प्रमोट नहीं होती है, तो आप Rice water को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। फ्रेंड्स मेरी हेयर ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा अच्छे से प्रमोट हो चुकी है Rice water की हेल्प से। फ्रेंड्स ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मुझे Rice water काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर फ्रेंड्स आप हेयर वॉश करके Rice water वीक में दो से तीन बार भी लगाएंगे, काफ़ी ज़रा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। स्कैल्प में मैंने अच्छे से Rice water लगा लिया है, अब मैं बालों की लेंथ पे लगाऊंगी। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, क्योंकि नीचे से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा रफ होते हैं, हमें स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड्स आपको अपने बालों की लेंथ पे भी Rice water लगाना है। आप देख सकते हो स्प्रे बॉटल की हेल्प से काफ़ी ज़रा अच्छे से मेरे बालों पर Rice water लग रहा है।
मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये नहीं कि जस्ट आपको अपनी स्कैल्प पे लगाना है, आपको अपने बालों के लेंथ पे भी लगाना है। फिर फ्रेंड्स आप इसे थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ दिए, बाद छोड़ दीजिए। बाद में फ्रेंड्स आप अपना हेयर वॉश भी कर सकते हो। जब फ्रेंड्स आपने Rice water अपने बालों पे लगा लिया है और फिर फ्रेंड्स आपको हल्के हाथों से मसाज करनी है। आप देख सकते हो मैं बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज कर रही हूँ कि Rice water मेरे बालों पे अच्छे से लग जाए, अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। इससे फ्रेंड्स आपका ब्लड फ्लो होगा, न्यू हेयर ग्रोथ प्रमोट भी होगी। अब फ्रेंड्स मैं इसका एक बन बना लूँगी, आप चाहे तो ब्रेड भी कर सकते हो। इसे आपको थर्टी मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। थर्टी मिनट्स के बाद आप अपना हेयर वॉश कर सकते हैं। फ्रेंड्स हेयर वॉश करने के लिए फ्रेंड्स आपको कोई भी शैम्पू का यूज़ कर, नहीं करना है, सिंपल पानी से अपने बालों को धोना है, क्योंकि फ्रेंड्स हमने पहले ही हेयर वॉश कर लिया था। अगर आप अब शैम्पू करेंगे तो आपको इतना ज़रा अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड जो Rice water बच गया है इसे मैं आगे की तरफ लगा रही हूँ, आप देख सकते हो। मैं बिल्कुल आगे की तरफ इसे लगा रही हूँ कि मुझे और ज़्यादा इसके अच्छे रिज़ल्ट मिले, क्योंकि फ्रेंड्स आगे की तरफ हमारे कई बार थोड़े बाल कम होते हैं, हमारे बालों में फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा डैंड्रफ भी होता है, हमारे बालों में कोई शाइनिंग नहीं होती है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैं आगे की तरफ ही बिल्कुल अच्छे से Rice water लगा रही हूँ। फ्रेंड्स आप Rice water को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स राइस तो हर घर में होते ही हैं। ये फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा इजी वाला वे है हेयर ग्रोथ का प्रमोट करने का, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग बाल पाने का। अब फ्रेंड्स मैं इसे थर्टी मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। बाद में हेयर वॉश करने के बाद फ्रेंड्स आप रिजल्ट देख सकते हो मेरे बाल कितने ज़्यादा सिल्की और शाइनी लग रहे हैं। मेरे बालों की जो लेंथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स इंक्रीज़ हुई है। फ्रेंड्स ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप ज़रूर एक बार Rice water ट्राई करके देखिए। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। वीडियो हेल्पफुल लगेगी वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.